राज कचोरी देली का फेमस टीट फूड है ये बोती चट पटा और खाने में टेस्टी है आज मैं आपके साथ एकदम ईजी तरीके से परफेक्ट राज कचोरी कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी शेयर करूंगी ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राइक कीजिए हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू क्रेज़े यल्दी फूड आज हम बनाएंगे राज कचोरी राज कचोरी बनाने के लिए हम पहले आटा लगा लेंगे मैंने यहाँ पे 1 फॉट कप मैदा और 3 फॉट कप बारिक सूजी ली है उसमें 1-4 टी स्पून बेकिंग सोडा डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंड सेक्षन में कमेंड करके ज़रूर बताईए अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका सक ताटा लगा के ले लेंगे मैंने यहां पर सक ताटा लगा के ले लिया है अभी हम इसमें एकदम थोड़ा साउल डालेंगे और आटे को सब साइट से लगा के ले लेंगे अभी हम आठे को ढखके हाफ आर के लिए साइड में रख देंगे आठा सेट हो जाएगा हाफ आर के बाद आठे को थोड़ा सा मसल लेंगे और इसकी आठ से दस लोहिया बना के ले लेंगे अभी हम आठे की एक लोहिया लेके उसको पूरी की साइज में बेल लेंगे आप देख सकते हैं मैंने यहां पे पूरीया बनाके ले लिए अभी हम को तल लेंगे कचोरी तलने के लिए मैंने यहाँ पे ओइल अच्छे से गरम करके ले लिया है अभी हम उसमें एक पूरी डाल लेंगे और उसको थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे उसकी वज़े से पूरी अच्छे से फूल जाएगी हम इस बत का ध्यम रखेंगे जब हम पूरी डालते हैं उस टाइम पे गैस की फ्लेम हाई रहे एक बार कचोरी अच्छे से फूल जाने के बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और कचोरी को low flame पे अच्छे से golden brown और crisp होने तक हम उसको तल लेंगे अब देख सकते हैं कचोरी दोनों साइड से अच्छे से golden brown और crisp भी हो गई है अभी हम उसको निकाल लेंगे एक कचोरी तलने के लिए हमें 5-7 मिनिट लग जाते हैं अभी हम कचोरी को half hour के लिए खुली हवा में रख देंगे कचोरी अच्छे से थंडी हो जाएगी और crisp भी हो जाएगी कचोरी के filling के लिए मैंने यहाँ पे काबुली चनी रात को भीगा दिये थे और सुबह अच्छे से दो के उसको कुकर में डालके उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डालके उसको अच्छे से बॉयल करके ले लिए हैं और दो आलू को मैंने बॉयल करके उसके चोटे टुकडे बनाके ले लिए हैं चनी और आलू को अभी हम थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे उसमें लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, दनिया पाउडर, चाट मसाला और थोड़ा सा नमक डाल देंगे आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा निलू का रस भी डाल सकते हैं अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देंगे कचोरी थंडी हो गई है और एक्दम क्रिस्पी भी बन गई है अभी हम इसमें फीलिंग भर देंगे अभी हम कचोरी में 2-3 चमच चने और 2-3 चमच आलू डाल देंगे उसके उपर बारी कटा हुआ प्याज और बारी कटा हुआ टोमेटो डाल देंगे दही को मैंने अच्छे से फेट के लिया था और उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था आप चाहे तो उसमें थोड़ी चीनी भी डाल सकते हैं अभी हम 3-4 चमश दही इस पे डाल देंगे दगी के उपर अभी हम थोड़ी सी इमली के चटनी और मिंट चटनी डाल देंगे परफेक्ट इमली के चटनी और मिंट चटनी कैसे बनाते है उसकी रेसिपी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर की है आप चाहे तो देख सकते है अभी हम उसके उपर थोड़े से अनार दाने और बारिक शेव डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर चाट मसाला उसके उपर स्प्रिंकल कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के हम इसको सव कर देंगे एकदम पर्फेक्ट और टेस्टी राज का चोरी बनके रेड़ी है आप देख सकते हैं कितनी यमी दीख रही है अगर आपको मेरी रेसीपी अच्छी लगी तो मेरे रेसीपी को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स रेसीपी के साथ तक तक लिए बै-बै